हाई गाईज और वेल्कम बैक टू दी चैनल दीपक यादव एजूकेशन वेल्किम टू दी डेली हिंदू न्यूज एंड एडिटोरियल अनालेसस आफ 19 जैन्वरी 2021 तो गाईज आज है तारिक 19 जैन्वरी 2021 और है टूजडे देखेंगे आज का दाहिंदू कंप्लीट न्यूस पेपर को एनलाइस करेंगे बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को ये कंप्लीट न्यूस पेपर चाहिए तो क्या करना है सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलिग्राम और फिर सर्च बॉक्स में टाइप करना है दीपक यादव एजूकेशन आप लोग को ये चैनल मिल जाएगा बिल्कुल सिंपल है इस पे आप लोग क्लिक करोगे तो नीचे जॉइन नाओ का आप्शन देखने को मिलेगा जॉइन कर लेना देखो अगर आप लोग को इस तरीके से चैनल नहीं मिलता है बाइचांस तो क्या करना है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को टेलिग्राम का लिंक गिवन है उस लिंक के ऊपर क्लिक करोगे तो ये चैनल ओपन हो जाएगा क्योंकि वो इसी चैनल का लिंक है तो एक असान तरीका है लिंक को क्लिक करके भी आप जॉइन कर सकते हो देखो मैं बार बार क्यों कह रहा हूँ इसे जॉइन करने को क्योंकि यहां पे आपको डेली दाहिंदू न्यूस्पेपर मिल जाता है आप डेली यहां से डाउनलोड कर सकते हो सेकिंड चीज जो भी कर ग्राउंड एनलेसिस पोर्शन यहां पे आपको दे दिया जाता है थर्ड फिंग जो डेली करंड अफेर का वीडियो का नोटिफिकेशन यह मिल जाता है साथी साथ इसकी पीडियेफ भी मिल जाती है तो यानि करंड अफेर की आप टेंशन खतम कर दो क्योंकि यहां पे सार वीडियो का नोटिफिकेशन मिल ना कर पाओ पेली आप को एक मैप में जाकर दे th coisasुसे लेक्छर को स्टार्ट करेंगे और आज आप लोग को मैम में जाकर देखना है येम्न स्पार्टन है ना तो जिसे लोग को मैंन mapar से मम्न?". यह सारी चीज़े इंपोर्डन हो जाती है म और जिससे आप लोग लंबे समय तक याद रख पाओगे, सबसे पहला आर्टिकल आता है वैक्सीन से रिलेटेड, यहाँ पर वैक्सीन के बारे में बताया गया कि क्या इसका आप कैसे तो एफेक्ट है, इंडिया के अंदर दो in India vaccines बनाई गई है वो है, एक तो है को वैक्सीन और दूसरा है को वी शील्ड, तो यह दो वैक्सीन के इस्तमाल करा जा रहा है और इसी को यहाँ पर इसी से लोगो को वैक्सीन के बारे में, नाव बात करें हैं यहाँ पर कोवैक्सीन के बारे में तो यह जो कोवैक्सीन के बारे में आर्टिकल दिया गया है कि इसके हो हम लोग जादा इस्तमाल नहीं कर सकते क्यों अगर एलर्जी है, फीवर है या फिर पूर इम्मुनिटी है तो इन cases में co-vaccine का इस्तमाल नहीं कर सकते और इससे पहले एक और report आई थी खाली पेट इस्तमाल नहीं कर सकते क्योंकि co-vaccine जो है थोड़ा सा आप कह सकते हो concerned वाला situation पैदा कर रही है क्योंकि co-vaccine से काफी problems create हो रही है इस वज़े से यहाँ पर co-vaccine को criticize करा गया है ठीक है और ये co vaccine को कौन सी company ने बनाया है भारत biotech limited ने बनाया है ठीक है जैसे कि यहाँ पर बताया कि अगर किसी की history है allergy से या फिर fever है bleeding disorders है ठीक है blood thinners है यानि कि उनका जो खून है वो थोड़ा सा हलका है पतला खून है ठीक है तो उसे co vaccine नहीं इस्तमाल करनी चाहिए क्योंकि इससे और जादे adverse effects हो सकते हैं तो यहाँ पर co vaccine का basically एक side effect बताया गया है और खास कर जो warn करा गया है against the person जिनका blood बहुत जादे thin है बहुत जादे पतला है उनको तो बिलकुल ही यह वाली vaccine इस्तमाल नहीं करनी है now उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा vaccination के बारे में बताया गया कि अभी तक हम लोगों ने 16 तारिक से अभी आज 19 तारिक हो गई मतलब कल के दिन तक हम लोगों ने 3.81 lakh लोगों को vaccinate कर दिया है और कहां कहां पर कितने कितने लोगों को vaccinate किया है यहां पर आप लोग देख सकते हो यह थोड़ा सा numbering है तो guys यहां पर एक situation ऐसे भी मुनकर आई है कि दो जगह पर काफी हद तक situation create हो गई है कि इन vaccine से दो लोग की मौत हुई है एक तो थे 52 साल के old person एक ते 43 साल के जो 52 साल वाला था वो उत्तर प्रदेश से बिलॉंग करते थे और 43 साल वाले करनाड़िगा से तो इन दोनों की death भी हो गई है इस vaccination के दोरान ठीक है और 580 लोगों के अंदर adverse reactions देखने को मिला है यानि कि देखो जादा amount नहीं है 3.81 लोगों में से 580 तो लोग ऐसे हैं जिनके ओपर adverse effects देखने को मिले बुरे प्रभाब देखने को मिले इन vaccines के और second चीज़ दो लोगों की यहाँ पर मौत हुई है इस vaccine के दोरा तो यह complete article था यहाँ पर यह सारी चीज़े बताई गई है related to vaccines उके ना उसके बाद बराबर में next article आप लोगों को देखने को मिलेगा यहाँ पर Supreme Court क्या बोलता है Supreme Court ने बोला कि सरफ और सरफ जो पुलिस है उसे ही decide करना चाहिए Tractor Rally के ओपर जो भी यहाँ पर decision लिया जाए अब यहाँ पर Tractor Rally की बात आ रही है Tractor Parade करना चाहते हैं हमारे किसान भाई किसान भाई 26 जनवारी Republic Day को Tractor Parade करेंगे ठीके इनका पूरा पूरा गोल बना रखा है Tractor Parade करेंगे ही करेंगे और इनके दौरा यह भी बोला जा रहा है जो भी official काम होते हैं 26 जनवारी को जैसे कि हमारे आर्मी की Parade होती है जो भी official works होते हैं उनके अंदर कोई बाधा नहीं आएगी लेकिन इनको Tractor Parade करने देना चाहिए ऐसा यहाँ पर उनके दौरा कहना है ठीके अब यहाँ पर यह Parade कर के हो रहा है यह Parade कर रहे हैं अपने प्रोटेस्टिंग का एक पार्ट की दौरान ठीके और यह Parade कर रहे हैं यह Parade कर रहे हैं Regarding the Farmals जो की Center ने पास किये थे ठीके तीन Farmals Center के दौरा पास करे गए थे उनके against हमारे Farmers पिछले 5 महीने से प्रोटेस्ट लगातार कर रहे हैं अब 26 जनवरी को इन लोग ने decide किया है कि यह लोग Tractor Parade करेंगे हमारे इंडिया का जंडा लेकर ठीक है तो इनके दौरा यह सारी बाते बोली गई हैं तो यहाँ पर यह आर्टिकल के अंदर यही सारी चीज़े को थोड़ा सा घुमा फिरा के वही चीज़े बार बार बताई गई है तो आप लोग से skip कर सकते हो उके उसके बाद यहाँ पर आप लोग देखोगे जो farm unions हैं और जो ministers हैं वो कल meeting में मिलने वाले हैं और भी यहाँ पर थोड़े सा date वगर आने वाली है किस तरीके से जो है आपस में इनके चीज़ों को clear करा जाए जो भी विवाद हैं आपस में farmers और जो है farmers और government के बीच में तो कैसे इन दोनों के disputes को clear करा जाएगा तो यह सारी चीज़े भी हम लोग आगे देखने वाले हैं अके ना उसके बाद हम लोग बढ़ेंगे आगे page number 2 के ओपर आएंगे कोई important article है नहीं हमारे पास जो की page number 2 पे से हम लोग discuss करें ठीक है फिर उसकाद आगे बढ़ेंगे page number 3 के ओपर आएंगे page number 3 पर भी कोई important article है नहीं आप लोग को मालूम होगा है schools के अंदर Delhi में जो CBS schools हैं वो open हो चुके हैं लोगों के अंदर उत्सा काफी देखने को मिला teachers के अंदर देखने को मिला ठीके तो यहां पर वो ही बताएगा जो schools हैं वो open हुआ है काफी लंबे समय से अभी तक close थे आप finally जो साल भर के बाद ये schools open हुआ है उसके बाद यहां पर एक यह article है जो कि काफी हद तक लोग skip कर देंगे यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा Delhi में 30% तक जो है street crime जो है वो down देखने को मिला है 30% से जो गलियों में जो भी crimes होते थे जो भी यहां पर देखने को मिलता था हम लोगों regarding robbery वगरा जो भी crime होते थे उसके अंदर drop down देखने को मिला है तो यह सारी चीज़ें यहां पर पता लगाई गई है कैसे पता लगाईगी क्योंकि कोई भी crime होता है तो पुलिस के पास phone आता है तो पहले जादा phone आ रहे थे इस साल अप यहां पर जो last year है उसमें बहुत जादे कम phone आ है ठीक है जिससे यहां पर पता लगाई गया है कि crimes जो हैं डेली के अंदर वो थोड़े से down हो चुके है now page number 5 के उपर आएंगे page number 5 पे यहां पे आपको यह वाल आर्टिकल देखने को मिलेगा काफी जादा popular हो चुका है यह अरनब गोस्वामी के बारे में तो अरनब गोस्वामी इतना जादे news के अंदर है क्यों क्योंकि इनकी जो whatsapp chat है वो leak हो चुकी है और whatsapp chat यह किसके साथ कर रहे थे यह whatsapp chat कर रहे थे बी ए आर्सी के former CEO और वो former CEO कौन है मैं भी आप लोगों को बताऊंगा ठीक है तो यहां पे इनकी whatsapp chat आप कर सकते हो leak होई है और यह बी ए आर्सी के CEO former CEO कौन है पार्थो दास गुपता ठीक है तो इनके साथ यह chat leak होई और इस chat में काफी सारी situation create हो गई है काफी साथ आप कर सकते हो बवाल देखने को मिल रहा है देखो पहले मैं आपको बताता हूँ कि अगर यह chat असलियत होई यह अगर chat बिल्कुल truth होई तो फिर यहां पे हमारे इंडिया के लिए बहुत जादे चिंता जानक बात होने वाली है देखो इस chat के अंदर अरनब गोस्वामी ने खुद यहां पे जो बी आर्सी के CEO हैं उनसे कह रखा है कि जो है इन्हें आपका सकते हो 15-20 मिनिट पहले आपका बाला कोड स्ट्राइक के बारे में मालूम था ठीक है बाला कोड स्ट्राइक के बारे में इन्हें पहले से ही मालूम था ठीक है तो यह बहुत बड़ी बात है बाला कोड स्ट्राइक के बारे में इन्हें पहले से मालूम था सेकिंड चीज क्या सेकंड चीज़ ये बताए गया इनके दोरा की आर्टिकल 370 को जो अब्रोगेट किया था हमने वो भी इनको बहुत पहले से ही मालूम था तो ऐसी सिचुएशन क्रियेटोरी हैं की बहुत सारी चीज़ें ने बहुत पहले से ही मालूम थी गवर्न्मेंट के स्टैप उठाने से पहले ही ठीके तो गाइस यहां पर ये सारी चीज़ें बहुत बड़ी बात हो सकती है अगर ये जो चैट्स हैं ये बिल्कुल असलियत निकलती है तो उके ना उसके बाद बराबर वाला आर्टिकल यहां पर अच्छा एक चीज़ और अगर आप लोगों इसको थोड़ा सा और डीटिल में जानना है न कल के नियूस पेपर एनलेसिस में मैंने और डीटिल में ड ठीक है और इसमें यही सारी चीज़ बताई गए जो भी इंसिडेंट्स हुआ है उसके 10-15 मिनट या फिर एक दो दिन पहले से ही अरणब को स्वामी को यह सारी चीज़ें मालूम थी ठीक है तो यही सारी चीज़ें की वाटसप चैट क्योंकि और क्या करोगे क्योंकि जो व अरणजड फार्मर्स सैट टू मूव टू डेली यानि और जादे वाम्ड जो फार्मर्स हैं वो डेली जा रहें ट्रैक्टर पारेड के लिए ठीक है क्योंकि आने वाली है 26 जन्वरी तो जो है ट्रेक्टर पारेड के लिए सब्यादा फार्मर्स चाहते हैं कि जॉईन करें और और फार्मर जाकर अब जॉइन कर रहे हैं ठीक है नाव उसके बाद आते हैं हम लोग आगे बढ़ते हैं पेज नमबर 8 के उपर पेज नमबर 8 पर यहाँ पर आपको एक आर्टिकल देखने को मिलेगा यह जो आर्टिकल से हमने भी पेज नमबर 1 के उपर आलरेड़ी डिसकस कर लिये हैं सबसे पहला वही चीज़ बताई गई है चलो रिवाइस कर लेते हैं को वैक्सीन है उसको हमें इस्तमाल नहीं करना है अगर किसी को ऐलर्जी फीवर ठीके ऐसी सारी कंडिशन हैं तो फिर उनको यह को वैक्सीन का इस्तमाल नहीं करना है क्योंकि इससे और जादे एड़र्स एफेक्ट्स पढ़ सकते हैं या फिर जिनका खून पतला है बलड थिनर हैं उन्हें भी यह इस्तमाल नहीं करना चाहिए उके ना उसके बाद यहां पर बताया गया देखो वैक्सीनेशन हमने 16 जनवरी से स्टार्ट किया 16, 17, 18 आज किती तारीक हो गई उनने तो इन तीन दिनों में खूब वैक्सीनेशन हुए जो लास्ट वला भी 18 तारीक है 18 तारीक में 1.48 लैक परसंस को हम लोग शॉट दे चुके हैं इस वैक्सीन का उके ना उसके बाद नेक्स आर्टिकल यहां पर देखने को मिलेगा आनली पुलिस शुड डिसाइड उन ट्रेक्टर रैली यानि कि सर्फ और सर्फ पुलिस को ही डिसाइड करना चाहिए ट्रेक्टर रैली के उपर ऐसा सुप्रीम कोड ने बोला यह मैंने अभी आपको पेज नमबर 1 के उपर डिसकस करा था उसके बाद यह भी हम लोग ने पेज नमबर 1 पर ही डिसकस किया कि जो फार्म यूनियन से हैं और मिनिस्टर से हैं यह कल मिलने वाले हैं और देखेंगे क्या सिच्वेशन क्रियेट होने वाली है तो गैज यहाँ पर यह थे आर्टिकल उसके बाद आगे बढ़ते हैं पेज नमबर 9 की तरफ पेज नमबर 9 पर सबसे चोटास आर्टिकल पहले आपको राफाल से लिलेटेट देखने को मिलेगा यहाँ पर बताया गया राफाल जो है अपना डेबट दिखाएगा रिपब्लिक डे पर यानि कि एक राफाल आएगा रिपब्लिक डे पर 26 जनवरी पर एक राफाल चलाया जाएगा उसको शोकेस करा जाएगा राजपत पर ठीक है तो फिर गाइस यहाँ पर हम लोग देखेंगे 26 जनवरी पर एक राफाल को चलते वे ठीक है तो अपना डेबट देने वाला है एक राफाल डेबट ठीक है आई उसके बाद बराबर में यहांप एक अर्टिकल है और यह वही चीज़े जब भी हम डिसकस कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने अपोइंट कर लिया एक पैनल बना ली है, आपको सी कमीटी है अपोइंट कर लिया है सुप्रीम कोर्ट ने इस से क्या होगा लगातार जो भी फार्मर्स के ग्रूप से मीटिंग करेगी ठीक है जित एक दिन एक फार्मर ग्रूप से दूसरे दिन दूसरे फार्मर ग्रूप से तो इस तरीके से मीटिंग होगी जितने भी possible solution निकल कर आएंगे regarding these three farm bills हम लोग उस solution को लेकर आएंगे आगे दे रखा है ये भी अरनब गोस्वामी चैट के बारे में दे रखा है ठीक है तो एक important article बन चुका है आज के time पर इस Republic TV के एडिटर का यहाँ पर जो अरनब गोस्वामी के जो चैट है वो लीख हुई उसके बारे में इमरान खान ने कुछ और बोल दिया इमरान खान ने बोल दिया इमरान खान ने पहली बाद ऐसे शब्द बोले है कि attack करा है मोदी गवर्नमेंट के उपर ठीक है अब यहाँ पर क्या बोला गया इमरान खान के देख जैसे ही इमरान को खान को पता चला कि भाई यह जो चैट्स हैं यह अरनब गोस्वामी की वो लीक हुई है और ऐसी ऐसी बाते हुई है तो इमरान खान ने छूटते ही बोला कि भाई जो मोदी गवर्नमेंट है उसने प्लैन किया था बाला कोट एयर स्ट्राइक फैबररी में फैबररी 2019 में प्लैन किया था ताकि जो जनरल इलेक्शनस है वो जीत सके ओफो सबसे बड़ी बात ठीक है तो इसके दोवारा यहां पर यह बताया गया कि जो फैबररी 2019 में बाला कोट स्ट्राइक करवाई गई थी इसके बारे में पहले से प्लैन किया गया था ताकि जो जनरल इलेक्शनस जीत सके ऐसी बात है यहां पर इनके दोवारा बोली गई है ठीक है देखेंगे आगे और क्या-क्या आर्टिकल्स आएंगे अब्यस सी बात है धेर सारे आर्टिकल्स हम लोग को और भी देखने को मिलेंगे इसी टॉपिक के ओपर ठीक है और यहां पर आप लोग को देखने को मिलेगा अच्छा हमने हाँ एक चीज बता ना भूलिया मैं आपको एक इंपोर्डन चीज है वो बी ए आर्सी मैं बार बार कह रहा हूं कि बी ए आर्सी के CEO former CEO के साथ चैट लीग होई है तो यह बी ए आर्सी क्या होता है इसके फुल फॉर्म है Broadcast Audience Research Council यह क्या करता है चैनल की TRP काउंट करता है Television Rating Points को Cound करता है धिक्या जिससे पता चलता है कौं से चैनल सबसे ऊपर चलता है कौन से चल लगी कितनी इंकम हो रही है ठीक है तो टी आर पी रेटिंग देखता है ये बी ए आर सी होके तो ये चीज़ आप लोग याद रखना ये भी एक अच्छा पॉइंट है जहां से कौशन बनने के चांसिस है ना उसके बाता है पेज नुबर टैन के उपर और यहां प यानि UK के अंदर, England के अंदर अभी विजयमालिया है ठीक है और वहां से जो UK Government है वो इने बाहर अभी भेज नहीं रही है एक्स्ट्रडिशन नहीं कर रही है एक्स्ट्रडिशन मतलब वहां से निकाल नहीं रही है अभी कुछ लीगल इशूस की वज़ा से तो लीगल इसे बाहर नहीं निकाल पा रही है UK से ओके तो आप जानते हैंगे इसके बारे में सभी लोग तो हैं कौन ये जिन्नों ने लिया था खूब सारा लोन और लेकर भाग गए थे और बैंक की सिचुएशन खराब हो गई थी इसी इनसान की वज़ा से क्योंकि देखो ये इनसा ऐसा है जिसकी वज़ा से एकॉनमी के ऊपर काफी बुड़ा प्रभाव पढ़ा है ठीक है ओब्यसी बात है इतना अमाउंट लेके भागे थे तो बुरा प्रभाव तो पढ़ेगा बैंक को छोड़ दिया नौन परफॉर्मिंग एसेट के क्राइसिस में एन पीए क्राइसि और उसके बाद यूके गोवर्नमेंट ने इंडिया से बोला कि जो ये बिजनसमेन विजेमालिया है इसको अभी एक्स्टरडाइट नहीं करा जाएगा यानि अभी नहीं भेजा जाएगा यूके से जब तक कुछ लीगल इशूस रिजॉल्व नहीं हो जाते कुछ लीगल को नहीं मालूम था तो मालूम था बच्चे बच्चे को जातर मालूम ही है जैसे हरशद मैता के मारे में मालूम है वैसी इस परसन के बारे में भी काफियत तक मालूम है उके ना उसके बाद ये इसके बरावर वाला आर्टिकल यहां पे नज़र आएगा पी एले से जो लैं वो चाइना के कंट्रोल में 1959 से ही वो लेंड है यहां पर यह बताया जा रहा है लेकिन बात इस आर्टिकल में कुछ और है वो क्या है Ministry of External Affairs ने मंडे में बोला it was aware of infrastructure यानि की Ministry of External Affairs पहले से ही aware थी पहले से ही मालूम था कि भई जो चाइना है वो अपना construction कर रहा है इंडिया चाइना बॉर्डर के उपर ठीक है यानि की LAC पर पिछले कुछ सालों से construction जारी है लेकिन इंडिया ने भी अपना construction चालू कर दिया है और इंडिया भी अपना construction बढ़ाना चालू कर रहा है यह जो statement है यह कब आई जब एक report आई है एंडि टीवी के दोरा और एंडि टीवी ने एक satellite images दिखाई है कि जो चाइनीज है वो पूरी तरह से settle हो रहे है अरुनाचल प्रदेश की site पर ठीक है वहाँ पर अपना construction कर रहे है लेकिन उसको देखते वे इंडिया ने भी अपना construction स्टार्ट कर दिया है तो basically यह था कि दोनों construction कर रहे है अपने borders पर देखो यहाँ पर सबसे बड़ा point एक और यह भी है कि देखो चाइना construction कर देखने को मिल जाते हैं अगर हम बात करें यह जो पिछला 2000 साल 2020 में जो इन दोनों के बीच में विवाद देखने को मिला उसके पीछे का भी एक बहुत बड़ा main reason यह भी था कि जो इंडिया देखो चाइना ने अपनी तरफ अच्छी तरीके से develop कर रखा है construct कर रखा है ले New Monsoon Forecast Models on the Envil मतलब क्या है जो Indian Metrological Department है इंडिया का मौसम विभाग है भारत मौसम विभाग है यह वर्क करेगा कि जो rainfall predictions है उसके methods को और अच्छी तरीके से improve कर सके हैं अभी नहीं समझ माया देखो क्या है IMD India Metrological Department भारत मौसम विभाग का काम यह है कि मौसम के बारे में बताना हम सभी लोगों को कि किस तरीके से मौसम कल के समय रहने वाला है आने वाले टाइम में कैसा मौसम रहने वाला है कैसा weather रहने वाला है जिसको हम लोग weather forecasting बोलते हैं ठीक है कि forecast करना अंदाजा लगाना कि हाँ आने वाले time पे कैसा weather रहेगा बारिश होगी नहीं होगी तेज होगी कम होगी क्या situation रहने वाली है धूप निकलेगी नहीं निकलेगी cloudy रहेगा यह सारी situation बताता है हमें IMD तो फिर ऐसे situation पे बताने के लिए अब यहाँ पे IMD अपने अंदर improvement कर रहा है और इसने बोला कि जो rainfall की predictions यानि बारिश को लेकर जो भी यह बताता है जो भी अंदाजा लगा कर बताया जाता है उसको पे उनके जो methods हैं जो अभी के time पे इस्तमाल करता है यह उसको improve करके नए methods लाए जाएंगे और उनके अंदर सुधार करा जाएगा जिससे हम लोग को एक accurate information मिलेगी regarding the weather ऊके ना उसके बाद आगे बढ़ेंगे page number 11 के उपर यहाँ पे आपको advertisement देखने को मिलेगा ठीके 12 के उपर advertisement देखने को मिलेगा now page number 13 पे आप लोग देखने को मिलेगा world page के उपर world page के उपर एक दो article हैं जो की discuss करने लायक हैं तो सबसे पहला यहाँ पे आपको यह देखन करने वाले हैं oh तूर पर विजिट पर जाने वाले है तो पाकिस्तान के पी-ए-म है वह लो मदत तो कुछ करने सकते भर जाएंगे ठीक है क्या पत Hammam कि जो इंडिया के external affairs minister है एस जैशंकर जी तो ये भी अभी तीन दिन की विजट पर गए थे कॉलॉंबों में ठीक है तो ये चीज़ आप याद रखना तीन दिन की विजट पर गए थे श्री लंका के अंदर जहां पर इन्होंने bilateral relations को बढ़ाने की कोशिश करी है पूरे-पू पैसा दे रखा है श्री लंका में चाइना ने काफी अच्छा तरीके से infrastructure development करने की बात करें रखी है श्री लंका के अंदर तो आप्वियस ही बात है पैसा दे रहा है infrastructure develop कर रहा है वह आपके development की जब्मेदार है तो फिर वहीं पर जुकेगा तो श्री लंका जो है काफी हद चाइना की तरफ जुक रहा है ऑब्यसी बात है चाइना से relation अच्छे होते जा रहे है हमारी neighboring countries के ओके नाउ उसके बाद next article यहाँ पर देखने को मिलेगा काफी सारे शेरों में दंग के देखने को मिल रहा है तो वहाँ पर इनको अरेस्ट कर गया 600 लोगों को और भाई अरेस्ट करने के बाद जो है जो भी troops से उनको फैला दिया गया है सिपाईयों को फैला दिया गया है now उसके बाद next जा आते हैं page number 14 के ओपर that is business page economy related article पढ़ने वाली है यानि की मान लो यह है USA और यह है इंडिया अगर USA को अपना कोई product इंडिया के अंदर export करना है और इंडिया इंपोर्ट करेगा तो इस पे charge लगएगा चार्ज लगेगा तो USA का थोड़ा बहुत नुकसान होगा ठीक है तो फिर यहाँ पे हम लोग heavy charge को लगाते हैं क्या फाइदा होगा यह भी हम लोग discuss करेंगे तो इंडिया को बोला जा रहा है यहाँ पे इंडिया ने import duties को बढ़ाया 5-10% कम से कम 50 items से उपर के इन 50 से भी जादा items पे इंपोर्ट duties को बढ़ाया गया है जैसे की smart phones हो गए electric components, appliances यह सारी चीज़ें जो की हमारे upcoming budget में होगी budget कब आएगा एक February को हमारा नया budget भी आने वाला है साल 2021 के लिए ओके नाव अगर हम बात करें अब यहाँ पर इससे फाइदा क्या होगा इंपोर्ट duties को बढ़ाने से यह फाइदा होगा कि जो हम अपना domestic manufacturing है उसको support कर पाएंगे उसको promote कर पाएंगे अब्यसी बात है इंप यहाँ पर देखने को मिलेगा चाइना की economy के बारे में चाइना की economy ग्रो हुई है 2.3% से और यहाँ पर यह बोला जा रहा है 2.3% से कम से कम पिछले 44 साल में भी इतने धीरे धीरे चाइना की economy ग्रो नहीं हुई जितनी धीरे से आज ग्रो हुई है यानि कि काफी हद तक ते स्पीड कम होगी है बहुत कम स्पीड से चाइना की एकॉनमी ग्रो हो रही है क्यों ठीक है मतलब रिलेशन्स वगरा काफिया तक खराब है चाइना के अगर हम देखें बाकी अधर कंट्री से उसके बाद एक आर्टिकल छोड़ा सा यह भी है यहां पर क्या बताए गया इंडि इसकस कर लिए तो गाइस एडिटूरियल पर देखते हैं वैसे आज के जो एडिटूरियल है वो एक भी इंपॉर्टन नहीं है तो आज हम लोग एडिटूरियल को डिसकस नहीं करने वाले यहां पर आपको देखने को मिलेगा यह वैक्सीन से रिलेटिड हो गया यहां पर और एक आर्टिकल आप लोग दाइक सकते हों वैक्सीन जो एक इंपॉर्टन एडिटूरियल कोश भी अच्छा आया निहीं है क्या लिखोगे आप रट चुके हो और यह इसमें कोई ज़रूरत नहीं है को आजके को supports गार कि आज के एडिटोरियल आपको सभी को आते हैं वैक्सिनेशन प्लाइन्स क्या है कौन कौन सी वैक्सिन है क्या प्लाइन्स चल ले हैं दूसरी चीज क्या COVID-19 की सिचुएशन है क्या pandemic की सिचुएशन है दो article में में pandemic से related है दो article का vaccine से related है क्या पढ़ोगे कुछ नहीं खाक तो आज का छोड़ो एडिटोरियल ठीक है आज में कुछ नहीं है तो गैज इसे के साथ होता है आज का मरे न्यूस पेपर अनलिसस पुरी तरह से समाप आई होप आप लोगो सारी चीज़े क्लेर हो गई होगी अभी तक आपने इस चल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेडिकलर का बटन आरोगा सब्सक्राइब कर लेना साथे साथ बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि आप कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना कर पाओ तो आज के लिए बस इतना ही मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में आज के लिए बाबाई हैवा नाइस टे